Hello guys, तो इस question में हमें क्या करना है, 6 marks लूटने हैं, तो planning होनी चाहिए आपके पास, इस question को 6 marks को obtain करने के लिए there are 3 steps, पहले तो आप read करोगे, plan करोगे, then execute करोगे, reading के आपके पास 2 takeaways है, क्या पूछा क्या आपके पास F is invertible, ये so करना है, और hints के 2 parts है, अब हम planning वाले part के चलते ह हमें पता है कि invertibility कैसे proof करी जाती है, invertibility proof करने के 2 तरीके होते हैं, या तो आप byjection के through proof कर सकते हो, और byjection में आप injectivity that means 1-1, और subjective that means onto, आप separately proof करते हो, injectivity अपना proof करने का, ये standard procedure होता तक है, हमें यहां पर क्या करना है, चुकि हमें हमारे पास F inverse दे रखा है, और F inverse अकर दे तो हमें composition method के through ही जाना पड़ेगा, हम byjection के through नहीं जा पाएंगे, ये रास्ता हमारे लिए block हो गया, ठीक है, तो composition के through अगर हमें proof करना है, तो कैसे करना है, ये 4 step में हम लोग execute करते हैं इसको, पहला step होता है, F inverse find कर लेते हैं, ठीक, अगर नहीं दिया गया है, तो अगर F inverse, तो अच्छी बात है, हमारे लिए वो time में बच गया, then आप define करते हो, एक G function, ना proceed करते हो, verify करते हो, composition F और G का, कि वो एक identity function है, उसके बाद आप जो भी आपने verification किया, उसे conclude करते हो, चलिए, अब हम लोग देखते हैं, execution part को, let a function G, which is defined from minus 5 to infinity, infinity, that means, core domain of F, to domain of F, that means, R+, such that, या बा function, बा function, बा function, गीवन बाई, गीवन बाई, गीवन बाई, गीवन बाई, गीवन बाई, गीवन गीवन इकवल्स तो, जो भी आपके पास, verification के लिए F inverse दिया गया है, वो लिक होगे, y plus 6 minus 1, all upon 3, now statement बहुत ज़री होता है, statement आप ध्यान से देखिए, यह की तरीके से statement लिखते हैं, common है, वो आप follow करिए, कितने लोग statement नहीं लिख पाते हैं, now consider an element, an arbitrary element, an arbitrary element, why, कहां से लेंगे हम लोग यह, यह हम लोग क्या proof वाले हैं, उससे पता चलता है, तो चुकि हमें पहले verify करना है, fog, और अगर fog verify करना है, अगर हमें fog verify करना है, तो जाईर सी बात है, कि जो domain होगी, वो inner function g की domain होगी, तो g के domain से लेना है, g का domain मतलब f का co domain, और f के co domain से जब भी element consider करेंगे, तो y लेंगे, और f के domain से जब consider करेंगे, तो x लेंगे, तो y belongs to domain of g, that means minus 5 to infinity, then, जो fog of y हो जाएगा, that is equals to f of gy, और f of gy का मतलब क्या है, जो f की definition है, जहाँ जहाँ x रखा गया है, वहाँ पे gy रख दीजिए, तो f की definition में, जहाँ जहाँ x है, वहाँ पे हम gy रख देगे, तो जाएगा 9 times gy square plus 6 times gy and minus 5, अब gy की अपनी खुद की definition है, वो आप gy की value place कर दीजिए, तो gy आपका क्या है, that is square root of तो for verify करने के बाद, अब मेरा आखरी काम बजता है, कि हम goff को identity function verify करें, इसके लिए goff, चुकि हमें goff को verify करना है, तो इसका मतलब हमें एक statement जो लिखना है, वो प्रक्रिया जो है, उसके थ्रोमाएंगे, तो statement क्या लिखेंगे, हमें एक element consider करना पड़ेगा, जो f की domain में हो, और f की domain में जब भी हम लोग element लेते हैं, तो वो x लेते हैं, statement क्या prepare करोगे आप, statement जो होगा, लिखोगे consider an arbitrary element x, जो किसके domain से, f की domain से है, then, आप दिखोगे जो गॉफ हो जाएगा, that is, g of f of x, अब g की definition में, जहां भी आपके पास y है, वहां आप f x प्लेस कर दीचे, तो g की definition क्या थी? square root of y plus 6, that means, f x plus 6 minus 1 whole upon 3, तो अब f x की भी अपनी definition है, f x की value place करिए, तो f x की value क्या दे रखा है, that is, 9 x square plus 6 x minus 5, यह तो f x है, लेकिन plus का 6, यह g की definition से आया हुआ है, minus 1 whole upon, गवड़ाना नहीं है, आप अराम से हर step को लिखिए, थोड़ा सा आप मेहनत करोगे, लेकिन आपके calculation mistakes के chances आपके degrees हो जाएंगे, तो यहां पी आपका क्या हो जाएगा, that is, square root of 9 x square plus 6 x, और plus 1 हो जाएगा, minus 1 whole upon 3, अच्छा, board की अच्छी बात है कि question repeat करते है, इसका मतलब calculation भी repeat करेगा, तो आप pre-prepared रहोगे, ठीक है, अगर आप सारे question करे हो, अच्छे question सारे करे हो, LCRT solve किये हो, और अप, ठीक है, board previous year किये हो, तो आपके लिए challenge नहीं रहे, जो आपके पास under root में expression बची हुई है, वो 3 x plus 1 का whole square है, minus 1 whole upon 3, लेकिन हमें पता होता है कि जो हमारा under root x square है, इसको हम x नहीं लिखते हैं, ध्यान दीजेगा important step है, जैसे mod x हमें सारे लिखा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, that means, that could be written as a mod of 3 x plus 1 minus 1 whole upon, since यहाँ पे जो x है, वो positive है, अब x positive है, तो आप यह कर सकते हो कि 3 x plus 1 भी positive होगा, इसका मतलग, by positive को 3 से multiply करोगे, तो वो क्या हैगा, positive होगा, उसमें 1 add करोगे, तो वो भी आपका क्या होगा, positive होगा, इसका मतलग, जो mod है, वो plus sign के साथ पुलेगा, ठीक है, plus sign के साथ पुलेगा, इसका मतलग, कि जो आपका mod है, वो simply remove हो जाएगा, 3 x plus 1, minus 1, whole upon 3, 1 से 1 cancel होगया, then आपके बास, क्या बचा, 3 x upon 3, तो वो 3 3 cancel हो जाएगा, और यह किसके एक्वाल आजाएगा, x के एक्वाल आजाएगा, तो जो आपका gauf है, gauf of x, वो x identity function के एक्वाल आगया, यह true है, for all x belongs to r plus, अब हम लोग, conclusion part की तरफ, proceed करते है, this show that, this show that, क्या हमने show किया है, जो fog है, वो भी एक identity function है, लेकिन, जो identity function है, उसकी, वो किस set पर defined है, g के domain पर, that means, minus 5 to infinity, and, जो gof हमने वेरिफाई किया, gof, यह भी एक identity function है, लेकिन, यह किस set पर defined है, वो f की domain पर है, r plus, which implies, which implies, which implies, that f is invertible, f is invertible, जो हमें task दिया गया था, प्रूब करने के लिए, बित, किस के साथ invertible है, g के साथ, मतलब g f के साथ invertible है, और f g के साथ है, that means, g क्या था, जो given f inverse था, given f inverse, यह invertibility हम लोगों ने प्रूब करिया, अब हम लोग आगे चलते हैं, hence part की तरफ, तो first part में क्या पूछा गया है, first part में हमें पूछा गया है, f inverse 10 की value बताईए, मतलब f inverse था एक function है, अब उस function के variable की place पे हमें 10 place करना है, तो function की definition क्या दी गई है, f inverse y दिया गया है, under root y plus 6 minus 1 all upon 3, तो यहाँ पे जहाँ भी y रखा गया है, वहाँ पे हम लोग प्लेस कर देंगे 10, तो 10 plus 6 minus 1 all upon 3, 10 plus 6, 16 हो जाएगा है, square root 16 का आपका, 4 आजाएगा, 4 minus 1, 3 और 3 by 3, 1 आजाएगा, इसका मतलब जो आपका hints का पहला part है, उसका answer आपका 1 आगया, that is one of the answer, अब second part पे चलते हैं हम लोग, second part क्या कहा गया है, कि हमें y find out करना है, such that, y find out करना है, such that, जो f inverse y है, यह आपका 4 by 3 है, तो हम लोग ने कहा अचल यह ठीक है, तो हमारे पास दे रखा है, कि जो f inverse y है, that is equals to 4 by 3, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि जो y हो जाएगा, वो f of 4 by 3 हो जाएगा, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, अगर हमारे पास, suppose यह set x है, और यह set y है, तो अगर यहाँ पे कोई y element है, ठीक है, जिसे f inverse x के किसी element को map कर रहा है, तो जाहिर सी बात है, कि जो f होगा, उसका x किसको map करेगा, y को map करेगा, तो y under image, f x की image जो हो जाएगी, y हो जाएगी, that means, यह आपका y plus 2 आप f of x लिख सकते हो, अब हमें पता है कि जो f x की definition है, उसमें हम x की place पे, क्या place कर दे, 4 by 3, तो यह हो जाएगा आपका, 4 by 3 का square, plus 6 times, 4 by 3, और minus 5 है, solve कर लिजे, 3 3, जा 9 cancel हो जाएगा, यह 16 बचेगा, और यह आपका 8 बचेगा, minus 5, that means, यह कितना आ गया, y के value आपके आ गई, 19, that is your answer, तो सारा question हम लोगोंने, सरीखे से किया है, statements कैसे लिखने होते हैं, presentation क्या है, वो सारी चीचे आपने देखा, thank you.